नमस्कार में निहाज उशी आप देख रहे हैं दफेक्ट इंडिया राजस्तान की राजनिते में चंद दिनों से कुछ उबाल दिखाए दे रहा है सिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने एक ऐसा बयान दिया उसके बाद में राजस्तान की सियासत है वो गर्माई हुई है आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो बेरिकेट लगे हुए हैं वो आज इसलिए क्योंकि राजकुमार रोत ने सांसद की तो शपत है वो ग्रहन कर ली है लेकिन जब विराजस्तान लोटे हैं कल देर रात विराजस्तान लोटे और उन्होंने ट्वीट के जरी अपने सोशल परा के लगबग हो चुका है लेकिन इस वक्त राजकुमार रोत हैं वो रुके हुए हैं बाहर ही है वो यहां तक अभी नहीं आ पाए हैं लेकिन सुरक्षा इस प्रकार है पुलिस परशासन यहां पर मोजूद है बेरिकेट से हां पर लगा दिये गए हैं और यहां पर रा आवास पर मैं खुद सोब करके आऊंगा राजकुमार रोत और उनके साथी अमर जवान जोती सरकिल पर वे बैटे हैं अभी क्या इसती बन रही है समझाई इसकी कोशिश भी हो रही है लेकिन डियने टेस्ट के लिए अगर वे यहां आते हैं तो यह राजभवन का ही रास्ता है मदन दिलावर सिक्षा मंत्री है उनके उनका जो आवास है वो आगे जा करके है और यहां पर पुलिस प्रशासन है वो तैनात है यानि कि राजकुमार रोत को आने से रोकने के लिए यह जो कड़ी सुरक्षा है वो की गई है सीम बजनलाल शर्मा कुशी देर में यहां से निकलेंगे यहां से गुच्रेंगे लेकिन यह मुश्किल है वो राजकुमार रोत के लिए बनी हुई है कि राजकुमार रोत क्या यहां तक पहुंच पाएंगे क्योंकि आदिवासी समुदाए कि वो पैचान देने के लिए कि आदिवासी हिंदू नहीं है उन्होंने कहा क यहां से रास्ता खुला है दोनों तरफा रास्ता खुला है लेकिन यहां पर राजकुमार रोत यहां तक भी पहुँच पाएंगे या नहीं पहुँच पाएंगे यह देखने वाली बात है फिलहाल राजकुमार रोत अमर जवान जोती पर वहां पर अपने कुछ लोगों के साथ में मोजूद है और कड़ा प्रदर्शन कुछ दिनों में आपने राजस्तान में देखा होगा आदिवाजी समुदाय, ओबीसी समुदाय के द्वारा किया गया था कि हम हिंदू है या नहीं है, हम हमारा DNA टेस देनी के लिए तयार हैं, ये अलग-अलग समुदायों के द्वारा यहां पर प्रदर्शन भी किया गया था, जैपूर में भी, बासवाडा दूंगरपूर में भी, लेकिन राजकुमार रोत जैसे ही दिल्ली से लोटे, उन्हों कि अमर जवान जोती पर ही रुके होए हैं, और हम आपको पूरा द्रश्ट दिखाएंगे, और राजकुमार रोत से भी हम बातचीत करेंगे, क्या वे मदन दिलावर के आवास तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि सुरक्षा तो यहां पर कड़ी मोजूद है, और अपने साथ दमखम के साथ आएंगे, तो क्या डियने टेस्ट वे किसको सोपेंगे, क्योंकि मदन दिलावर के आवास पर तो अभी सूना पन है, खाली पन है, मदन दिलावर यहां पर है या नहीं है, इनकी जानकारी शायद राजकुमार रोत को भी हो या ना हो, लेकिन राजकुमार र करेंगे, अमर जवान जोती हम पहुंचेंगे, क्या कुछ उनके आगे की प्लानिंग है, क्या वे डियने टेस्ट सोपने के लिए मदन दिलावर के आवास पर आएंगे, आगे के उसमें दिखाएंगे हम, क्या कुछ उनकी आगे की समझाईस है, क्या कुछ प्लानिंग है, क करे दिस राए अदे खिमार् रचा समान झान जरच म Mister मुर्दाब्र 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 और दिलावर के बयान पर है वो अब सियासी घमासान है, वो मच चुका है, राजकुमार रोत डुंगरपुर भासवाडा के सांसद हैं, वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं, इविधान सभा के बाहर का जो शेत्र है, वहाँ पर आप देख रहे हैं, ब्लड सेंपल इनके हाथ में है, डिने सेंपल इनके हा कि पुलिस और राजकुमार रोत सांसद हैं, धीरज गुजर यहाँ पर मोजूद हैं, और विधायक भी यहाँ पर मोजूद हैं, यह बार-बार करें कि हमें जाने दीजे, हमें सिर्फ डिने सेंपल देना है, लेकिन पुलिस प्रशासन के द्वारा यहाँ पर नहीं आगे कि पुरा आधुआती समुदाय हम यहाँ पर मोजूद हैं, लेकिन राजकुमार रोत को आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है, पुलिस सो यहीं रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बार-बार यह पुलिस से भी निवेतन कर रहे हैं, कि आप हमारा सैंपल उन पुलिस प्रशासन को डियाने सेंपल है वो सोब दिये गए हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों में तो आप देखिए समझाईश का दोर है वो यहां लगभाग खत्म हो चुका है दूसरे तरफ बेरिकेट है और इदर राजकुमार रोत और उनके साथ में दीरज गूजर यहा इसको सोम दिया गया है। पुलिस प्रशासन को सोम दिया है कि मदन दिलावर तक पहुंचा दिया गया है और यह अगर 6-7 दिन के अंदर इसका निस्तारण नहीं होता है तो आवश्य हम विदान सभा का गेराव करेंगे और लोग सभा के अंदर भी यह बात उठाएंगे क्या मांगे आपकी कि मदन दिलावर माफी मांगे इस पर कि उन्होंने जिस तरह से बयान बाजी किया है और साथ ही बाचपा के हाई कमांड से भी कहना चाहेंगे कि आपके मंदल में इस तरह का मंत्री है जो किसी समुधाय विशेश के डियने को लेके बात करता है तो हम लोग का हैं उन्होंने भी प्रदर्शन किया है कोटा में उन पर एफाई यार दर्श कर ली गई है वो भी आपके साथ है तो आप उन पर क्या कहना चाहेंगे कोंग् पूरवक तरीके से सरकार चला है सबी समुधाय को साथ में लेके सरकार चला है किसी समुधाय को बेजज़त करने का स्वाबीमान पर ठेस पहुँचाने के बयान बाजी से वन्चीत रहे ये लोग दूर रहे इसे राजकुमार रोत ने आपत्ती जटाई है कि मदन दिलावर के जो बयान पर है वो फुल पूर्ण तरीके से आपत्ती है और इस पर में माफी मांगे अभी समझाईश के सिर्फ इतना ही दोर जारी रहा है कि पुलिस प्रशासन को इन्होंने DNA सैंपल है वो सौप दिया गया है क मदन दिलावर जो सिक्षा मंत्री है राजस्तान के कि उन्ता के पहुंचा दिया जाए पूरा आदिवाद समुदाए और राजकुमार रोत के साथ में जो काफिला है वो ठीक विदान सबा के आगे और ये देखे यहां पर पूरा जो समुदाए यहां पर फैला हुआ है यह तो में इनके पास में पड़चा है कि मदन दिलावर माफी मांगो ये इनके समुदाए का कहना है बार बार यहीं मांग है ताज़ा ख़वरों के लिए बिजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दफेक्ट इंडिया एप